हेलो दोस्तों, Study Keeda एजुकेशन हब में आपका स्वागत है। मैं हूं गौरव सैनी एंड आज की वीडियो के हम देखेंगे उम्मीद में अपने फैमिली मेंबर्स को आप कैसे ऐड करें। इससे पहले हम Study Keeda पे काफ़ी वीडियोस बना चुके हैं यार। एच आर एम एस का लेटेस्ट कोई अपडेट आता है तो उसके ऊपर, या फिर एन पी एस के ऊपर, एन पी एस के ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो नॉर्मल, यानी अगर आप लाइन पे हैं तो आपको पता नहीं होगी, पक्की बात है। तो वो वीडियो उनके ऊपर वीडियोस बनाते हैं हम, लेटेस्ट को सर्कुलर है तो उसके ऊपर बनाते हैं। तो इसलिए Study Keeda चैनल को आप जरूर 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 सब्सक्राइब करें, क्योंकि नब्बे प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो Study Keeda को खाली देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। यार सब्सक्राइब करने में हम आपका एक रुपया नहीं ले रहे हैं, कृपया करके सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी करें तो कर रहे हैं तो Study Keeda ऐप को भी आप Download कर सकते हैं, अगर आप स्टाफ वेलफेयर इंस्पेक्टर या फिर STATION MASTER की या GOODS GUARD की इनकी तैयारी कर रहे हैं तो। चलिए आइए अब वीडियो को करते हैं स्टार्ट। देखो, सबसे पहले हम अपना जो लॉगिन है वो उम्मीद के ऊपर डालते हैं। आ, अगर रजिस्ट्रेशन को लेकर किसी को दिक्कत हो तो कृपया करके कमेंट बॉक्स में करें कि रजिस्टर कैसे करें, तो उसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे। अगर आप कमेंट करेंगे तो उम्मीद से क्या-क्या आपको डाउट है इससे रिलेटेड, तो उसके ऊपर हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो कृपया करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड अपने फ्रेंड को शेयर करें और बताइए, कमेंट करें कि कौन सी topics आपको उम्मीद से रिलेटेड चाहिए। ठीक है, ये लॉगिन हो गया है मेरा। यहाँ पे बेसिक डिटेल्स हैं, master dashboard, profile setting, logout. Profile setting में वही सारी जो आपकी जो बेसिक डिटेल्स हैं वो सब रहती हैं। आपको अपडेट, अपना मोबाइल नंबर अपडेट करना तो यहाँ से कर सकते हैं, पासवर्ड अपडेट करना हो तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली प्रोफाइल सेटिंग है एंड लॉगआउट है। ठीक है, अब मास्टर जो डैशबोर्ड है इसमें हम चलते हैं। देखो मास्टर डैशबोर्ड में ये सारी चीज़ें हमारी खुल गई हैं एंड, uh, इसके अंदर मुझे अगर फैमिली जो है अपनी ऐड करनी है तो इसमें मैं क्लिक करूँगा इनिशिएट एप्लीकेशन में। इनिशिएट एप्लीकेशन, आपको एक एप्लीकेशन इनिशिएट करनी है, किससे रिलेटेड, अब वो देखो आपको डैशबोर्ड में दिखाई देगा वहाँ पे। यहाँ पे जो मेरी फैमिली है वो सारी दिखाई दे रही है भाई, और यहाँ पे मैं ऐड करना चाहता हूँ Add family member, तो सिंपली इस पर मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे जो डिटेल है वो सारी चीज़ें मैं इसमें डाल दूँगा। Family member का जो नेम है वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, जो family member जो आप ऐड करना चाह रहे हैं उसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो डेट ऑफ बर्थ डालें यहाँ पे।
रिलेशन आपका इसमें डालना पड़ेगा, रिलेशन क्या है आपका उनसे, तो यहाँ पे डाल देता हूँ। जो family member आप ऐड कर रहे हो उनका कुछ मैरिटल स्टेटस है क्या, तो वो आप इसमें डाल दीजिए। ब्लड ग्रुप आप डालेंगे, देन आपके यहाँ पे एड्रेस है, रेजिडेंशियल आपका जो एड्रेस है वो क्या है, तो वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। रेजिडेंशियल जो एड्रेस है वो भी यानी मैं सब बोल रहा है कि ज़्यादा होना चाहिए, बीस करेक्टर से ज़्यादा होना चाहिए। थोड़ा करेक्टर्स मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। पिन कोड ऐड कर देते हैं। आधार कार्ड नेसेसरी नहीं है इसमें डालना। स्टार मार्क की जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आपको लिखनी होंगी एंड आप सिंपली इसको सेव कर सकते हैं, आई डिक्लेयर, एंड उसके बाद में आप इसको कर दीजिए सेव। एक बार इसको सेव कर लेते हैं। देखो सेव करने के बाद में आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, अपलोड डॉक्यूमेंट्स। एक बार आपने सेव कर लिया, देन उसके बाद में आपको ऑप्शन आ गया, आप डायरेक्ट यानी सीधा सबमिट मत कीजिए क्योंकि आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो अभी अटैच नहीं है। आप सबमिट कर देंगे वो आपसे बोलेगा कि बड़ा डॉक्यूमेंट्स क्या हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारी जो थी वो सब सेव हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे। देखो यहाँ पे क्लियरली बात लिखी हुई है कि डॉक्यूमेंट्स हैं वो दो एम बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, चाहे जे पी जी फॉर्मेट में एंड जो इमेज फॉर्मेट के अंदर वो होनी चाहिए ओनली लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप और कोई फॉर्मेट अगर डालेंगे तो वो उसके अंदर जाएगा नहीं, फिर आपको परेशानी होगी। तो आप यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप इसमें अपलोड कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम डालते हैं पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो। ये पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो मैं डाल देता हूँ। तो दोस्तों अब इसके अंदर मैं आईडी प्रूफ डाल देता हूँ जो है आधार कार्ड। आधार कार्ड मैं अपडेट कर देता हूँ। देन उसके बाद में अगर family member कोई आप अपने बच्चे का नाम ऐड करा रहे हैं तो उसका अगर बर्थ सर्टिफिकेट है तो वो भी आप ऐड कर दीजिए, थोड़ा ठीक रहेगा। तो बर्थ सर्टिफिकेट भी मैं ऐड कर देता हूँ, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर अपलोड कर दी हैं। एंड अगर आपके पास आपका जो फैमिली डिक्लेरेशन फॉर्म जो आप सबमिट करते हैं एच आर एम एस पे, अगर वो भी है तो वो आप सबमिट कर दीजिए, क्योंकि आजकल वो भी मान-, मांगने लग गए हैं। तो अभी तो फ़िलहाल मैं तीन चीज़ें करके इसको अपलोड डॉक्यूमेंट कर देता हूँ।
ठीक है, ये सारी चीज़ें हमारी हो गई हैं। अब हमें क्या करना है, इसको फॉरवर्ड करना है। तो एड डिक्लेरेशन एंड सबमिट, इसको सबमिट, देखो सारी चीज़ें हो गई हैं, अपलोड डॉक्यूमेंट कर दिया मैंने, डिटेल सेव हो गई है हमारे पास, डॉक्यूमेंट्स हमारे पास आ गए हैं। देन उसके बाद में इसको कर देता हूँ मैं अब सबमिट। प्रिशा का मुझे करना है एप्लीकेशन, तो ये हो गई हमारी। Add reason for revision, reason for revision, add member लिख दिया मैंने। सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपकी जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो चुकी है। अब यहाँ से एप्लीकेशन प्रीव्यू कर सकते हैं, अभी खुल नहीं रहा है इसके अंदर ऐसे, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन आप यहाँ से देख सकते थे किसके पास में आपकी जो पेंडिंग है वो आपको पता चल जाता है। माई एप्लीकेशन स्टेटस में भी क्लिक करता हूँ, देखो अपनी डेट आ गई है चौदह तारीख को सुबह मैं साढ़े छः बजे एप्लीकेशन इनिशिएट कर रहा हूँ। जो एस्टेब्लिशमेंट एस्टेब्लिशमेंट कोऑर्डिनेशन जो क्लर्क है उसके पास में जो रिक्वेस्ट है वो हमारी पेंडिंग है। पुल बैक करना चाहता हूँ तो यहाँ से आपको पुल बैक पता चल जाएगा। उसके बाद जो आपका जो पेशेंट क्लर्क है उसके पास जाएगी, देन इसके बाद में आपकी जो ए पी ओज हैं उसके पास जाएगी एंड जो फैमिली मेम्बर्स का नाम फिर लास्ट में ऐड हो जाएगा एंड नीचे क्या है वो स्टेटस आता रहेगा, जो भी रिमार्क्स हैं वो सब यहाँ पे नीचे आते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो के अंदर हमने देखा कि आप एप्लीकेशन कैसे इनिशिएट कर सकते हैं और कौन कौन से जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको चाहिए लगाने के लिए, और इसके बाद में जो आप एप्लीकेशन के स्टेटस कैसे देख सकते हैं कहाँ पे जाकर। उम्मीद से रिलेटेड आपको और भी कोई डाउट हो कि नए कर्मचारी हैं उनको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इसके ऊपर वीडियो अभी नहीं है, अगर आप बोलेंगे तो उसके ऊपर वीडियो बना देंगे। और भी अगर वीडियोस अगर आपको चाहिए उम्मीद से रिलेटेड तो कृपया करके कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएं कि किन टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें and please like share and subscribe our channel Study Keeda. Thank you दोस्तों।